हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों, मैं हूं अरविंद यादव। 12th Agriculture त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 के लिए सब्जेक्ट है पशुपालन यानी animal husbandry के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बच्चों कुछ जो हाँ हमने कराए हैं, कुछ सेलेक्ट किए हैं, इसमें ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन भी हैं और आपके कुछ प्रश्नोत्तर भी हैं जो कि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है त्रैमासिक परीक्षा के हिसाब से। तो बच्चों कंप्लीट वीडियो देखें जिससे आपके लिए जो आईएमपी क्वेश्चन है वो क्लियर हो सके। त्रैमासिक परीक्षा में जो पेपर हमने कराया है उसके अकॉर्डिंग ये आपके क्वेश्चन आंसर हैं, तो देख सकते हैं आप लोग। कुछ चीज़ें आपके लिए बहुत ही काम की चीज़ें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। चलिए शुरू कर लेते हैं। तो बच्चों आप इस बात को तो अच्छी प्रकार से जानते ही होंगे कि त्रैमासिक परीक्षा यानी terminal Examination भी बोला जाता है या Quarterly Examination भी इसको बोला जाता है। बच्चों 70 का पूर्णांक मार्क्स रहेगा आपका टोटल। समय 3 आवर आपको मिलते हैं, 3 आवर्स। और 12वीं कृषि क्लास 12th Agriculture है, पशुपालन आपको मालूम है, सब्जेक्ट है आपका animal husbandry. किस प्रकार के आपके प्रश्नोत्तर पूछे जाते हैं पूरे बोर्ड के हिसाब से मैंने पूरा ही पेपर बनाया है कि क्या क्या कितनी कितनी नंबर का कैसे कैसे पूछा जाएगा। तो देख सकते हैं आप लोग, पहले नोट सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। पहला आप देख सकते हैं प्रश्न नंबर 1 से 5 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और प्रत्येक 5 तथा 6 नंबर का मतलब 28 नंबर के आपके टोटल ओटी पूछे जाएंगे, है ना। प्रश्न नंबर 6 से 13 तक दो दो नंबर के प्रश्न हैं और मतलब 10 प्रश्न आपके दो दो नंबर के रहेंगे और 14 से 17 3 नंबर के प्रश्न रहेंगे, यानी 4 प्रश्न आपके तीन तीन नंबर के रहेंगे। और पांचवा है प्रश्न नंबर 19 से 20 तक प्रत्येक प्रश्न आपका कितने नंबर का, 5 नंबर का रहेगा, यानी एक प्रश्न 4 नंबर का तथा दो प्रश्न पाँच पाँच नंबर के, टोटल आपके 70 हो जाता है। 70 नंबर का आपका ये पेपर रहने वाला है, ठीक है ना। तो इस प्रकार का आपका पेपर है। कैसे कैसे पूछा जा रहा है आपको पता ही है कि ओटी जिस चैप्टर से पूछे जा रहे हैं सिर्फ वही ओटी लेके आए, जैसे चैप्टर नंबर चौथा और चैप्टर नंबर पाँचवा, पशु सामान रोग फर्स्ट और पशु सामान रोग सेकंड, ये दोनों ही चैप्टर ऐसे हैं जिसमें से चार चार ओटी पूछे जा रहे हैं बोर्ड के एग्जाम में। तो terminal Examination यानी ये त्रैमासिक परीक्षा में भी बनता है कि उनसी से क्वेश्चन ज़्यादातर बनेंगे, क्योंकि ऐसा कोई चैप्टर अभी हुआ नहीं जिससे कि आपके ओटी पूछे जाएँ। इसके बाद आपका मछली पालन है और सुअर पालन है, तो वो चैप्टर हमने लिए नहीं है, दो दो नंबर के चैप्टर हैं, दोनों से आपके दो दो नंबर के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो उनको आप थोड़ा देख लीजिएगा। बाकी मैं आपको बता ही देता हूँ किस प्रकार के क्वेश्चन आंसर बने हैं। सबसे पहले है सही विकल्प। तो देखिए सबसे पहला सही विकल्प आपका जो है एंथ्रेक्स रोग किसके द्वारा होता है, who cause anthrax disease, जीवाणु, कवक, विषाणु, प्रोटोजोआ, किसके द्वारा होता है बताइए आप लोग, सब लोग जानते हैं। एंथ्रेक्स डिजीज आपका वायरस या विषाणु के द्वारा होता है।
एप्थस ज्वर के नाम से रोग को जाना जाता है। Which disease noun as aphthous ज्वर? एंथ्रैक्स, पशु प्लेग, ब्लैक क्वार्टर या मैस्टाइटिस यानी थनैल। तो एप्थस ज्वर इसमें तो ऑप्शन में नहीं है, ये यहाँ पे आप लोग याद रखें, इसका ऑप्शन इसमें दे ही नहीं रखा, क्योंकि एप्थस ज्वर के नाम से जाना जाता है एफ एम डी यानी खुरपका मुंहपका रोग को, यानी फूट एंड माउथ डिजीज रोग जो होता है ना, खुरपका मुंहपका रोग को एप्थस ज्वर के नाम से जाना जाता है। सी नंबर पर जीटीबी का टीका किस रोग में लगाया जाता है? In which disease is GTB vaccinated? तो जीटीबी का टीका लंगड़ी रोग, इंथ्रैक्स रोग, थनैला या पशु प्लेग रोग। सब लोग जानते हैं जीटीबी गॉट टिश्यू वैक्सीन इसको बोल सकते हैं हम लोग, और इसका जो टीका है वो आपका किस रोग में लगाते हैं, याद रखें डी नंबर यानी रेंडर पेस्ट या पशु प्लेग रोग में आपका जीटीबी वैक्सीन लगाई जाती है। किस रोग में पशु की जीभ सूख कर बाहर निकल आती है? ऐसा कौन सा रोग है जिसमें पशु की जीभ सूख करके बाहर निकल आती है? एंथ्रैक्स, पशु प्लेग, खुरपका मुंहपका, लंगड़ी। तो मुझे लगता है ऑप्शन इसमें भी नहीं है, क्योंकि जीभ सूख कर बाहर निकलती है आपका गलघोंटू रोग में। किस रोग में? गलघोंटू जो रोग है आपका, इसको एच एस हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया के नाम से जानते हैं। तो गलघोंटू रोग में पशु की जीभ सूख कर बाहर निकलती है। इसमें भी ये ऑप्शन नहीं है, थोड़ा सा आप ध्यान रखें, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए है कि ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए। थनैला रोग में पशु का दूध हो जाता है, ई नंबर एच देखिए आप लोग, थनैला रोग में पशु का दूध क्या हो जाता है? एसिडिक हो जाता है, क्षारीय हो जाता है, उदासीन हो जाता है, कोई नहीं। एसिडिक, एल्कलाइन, नेचुरल, न्यूट्रल या कोई नहीं। तो आंसर इसका होगा क्या होगा आपको पता ही है, इसका आंसर होगा न्यू क्षारीय। क्या होगा? क्षारीय, क्योंकि दूध का पीएच बढ़ जाता है और पीएच कितना जाता है? 7.4। जब पशु को थनैला रोग होता है ना, तो पशु का पीएच, दूध का पीएच मान बढ़ जाता है और 7.4 लगभग हो जाता है, यानी क्षारीय हो जाता है दूध। 7 से ऊपर जाता है तो पीएच क्षारीय होता है। एंथ्रेक्स रोग का उद्भवन काल कितने समय का होता है, कितने घंटे का होता है या दिन का होता है, बताइए आप लोग। एंथ्रेक्स रोग का उद्भवन काल आपका कितने दिन का होता है? 11 से 14 घंटे या 12 से 24 घंटे, दोनों ही सही है। तो 11 से 14 घंटे का होता है, दिन का नहीं होता, थोड़ा सा याद रखें। The incubation period of anthrax disease is 11 to 14 hour. और उद्भवन काल क्या होता है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जब मैंने पढ़ाए थे ओटी आपको इस चैप्टर के, तो आपको क्लियर किया था मैंने कि किसी भी रोग कारक के रोग कारक किसी पशु में प्रवेश करेगा और उसके लक्षण पर प्रकट होंगे, तो बीच का जो समय होगा ना उसे उद्भवन काल हम लोग कहते हैं। स्वस्थ गाय के शरीर का टेम्परेचर कितना होता है? Healthy the body temperature of cow कितना होता है बताइए आप लोग। सब लोग जानते हैं टेम्परेचर होता है 101 से 102 डिग्री फ़ारेनहाइट हम लोग कह सकते हैं, ठीक है ना। इतना आपका टेम्परेचर एक स्वस्थ गाय का तापमान होता है।
एंथ्रेक्स रोग की मृत्यु दर कितने परसेंट है सब लोग जानते हैं। एंथ्रेक्स रोग की जो मृत्यु दर है वो है डेथ रेट कितनी है बताइए? Death rate of anthrax disease ninety percent. कितने परसेंट है बच्चों? नाइन्टी परसेंट पशु जो है इसमें मर ही जाता है, नब्बे प्रतिशत पशु मरना ही मरना है। रोग में फुटबाथ कराया जाता है। जी हाँ, pavement is done is disease. कौन से रोग में पशु फुटबाथ कराया जाता है सब लोग जानते हैं। खुरपका मुंहपका जो रोग है इसमें पशु को फुटपाथ कराया जाता है। और फुटपाथ कराना क्या होता है आप लोग जानते हैं, इसको पैर डुबकी के नाम से भी जाना जाता है और ये बहुत ज़रूरी होता है जनरली पशु के इस रोग को दूर करने के लिए। ई नंबर है खुरपका मुंहपका रोग की खोज की गई थी, कब की गई थी बताइए? Foot and mouth disease by discovered in खुरपका मुंहपका रोग की खोज कब की गई? तो याद रखना खुरपका मुंहपका रोग की खोज अठारह सौ अंठानवे में की गई थी, नाइन्टी एट, एट्टी नाइन्टी एट में आपकी खुरपका मुंहपका रोग की खोज की गई थी। अस्वस्थ पशु के कान रहते हैं तो अस्वस्थ पशु के कान लटके रहते हैं, यहाँ पे लटके लिख देना आप लोग, अस्वस्थ पशु जो होता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर पूरे क्वेश्चन आप किससे दे रहे हो, रोगों से संबंधित दे रहे हो। तो मैं आपको बता दूं क्योंकि चैप्टर नंबर चौथा और चैप्टर नंबर पाँचवा ही है, क्योंकि आपको पता है त्रैमासिक परीक्षा में कितने चैप्टर तक पूछा जाना है, लगभग सात से आठ चैप्टर हैं, यानी चालीस परसेंट पूछेंगे तो आठ चैप्टर पूछे जाएंगे और आठ चैप्टर तक सिर्फ दो ही चैप्टर हैं जिसमें ओटी पूछे जा रहे हैं, बाकी कोई चैप्टर है ही नहीं जिससे ओटी पूछे जाएंगे। अब भैया गवर्नमेंट स्कूल वाले पूछ लें तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन अगर पूछना तो नहीं चाहिए क्योंकि ओटी है ही नहीं, है ना। चलिए तो उसी आधार पर मैंने बनाया है, बाकी देखते हैं। सत सत छांट कर लिखिए राइट ट्रू फॉल्स, देख लीजिए आप लोग ट्रू फॉल्स को भी। एपोथाइजेशन पशु प्लेग रोग में कराया जाता है, बिल्कुल गलत, असत्य है। मुर्गी का तापमान 107 डिग्री सेल्सियस होता है, बिल्कुल गलत, क्योंकि फ़ारेनहाइट होता है, 107 फ़ारेनहाइट होता है तो गलत है। पशु के खुरों एवं मुंह में छाले एंथ्रेक्स रोग में हो जाते हैं, बिल्कुल गलत, क्योंकि खुरपका मुंहपका रोग में होते हैं। वर्षा ऋतु में अधिकतर गलघोंटू रोग फैलता है, बिल्कुल सही है, एच एस डी का फैलता है आपका वर्षा ऋतु में। वर्षा के बाद एंथ्रेक्स रोग फैलता है, इसका भी पता नहीं है, लेकिन ये देख लेना आप लोग, कंफर्म नहीं है मेरे को, देख लेना एक बार। एंथ्रेक्स रोग से ग्रसित पशु की पीलिया छोटी जाती है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि एंथ्रेक्स रोग में पशु की जो पीलिया है वो बढ़ जाती है, छोटी नहीं होती, क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये आपके क्या है, ओटी हैं, आपने देखा इसमें से डी नंबर सही है, सिर्फ ई का थोड़ा कन्फ्यूजन है, ई का आप थोड़ा सा चेक जरूर करें कि वर्षा के बाद कौन सा रोग फैलता है, ठीक है। चलिए वैसे लंगड़ी फैलता है आई थिंक, देख लेना फिर एक बार आप जो। क्वेश्चन नंबर चौथा देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर चौथा है आपका, एक शब्द में उत्तर दीजिए, आंसर इन वन वर्ड। खुरपका मुंहपका रोग की मृत्यु दर कितने परसेंट होती है, सब लोग जानते हैं। खुरपका मुंहपका रोग की जो मृत्यु दर होती है वो टेन परसेंट होती है, यानी दस प्रतिशत होती है। किस रोग में पशु चौबीस से बहत्तर घंटे में मर जाता है, तो आपको बताऊं लंगड़ी रोग जो ऐसा रोग है इसमें पशु चौबीस से बहत्तर घंटे में निपट लेता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे।
आगे बात करते हैं बच्चों, थनैला रोग से ग्रसित पशु के दूध का स्वाद कैसा हो जाता है? तो what is the taste of milk of animal suffering from trust या मैस्टाइटिस भी कह सकते हैं। तो बच्चों, थनैला रोग से ग्रसित पशु के दूध का दूध का जो स्वाद है वो नमकीन हो जाता है, सॉल्टी हो जाता है। कैसा हो जाता है? नमकीन हो जाता है, क्योंकि उसका पीएच बढ़ जाता है, सात से ऊपर हो जाता है। तो वो आपका पता ही है कि दूध सात से ऊपर जाएगा तो क्षारीय हो जाएगा, और क्षारीय होगा तो उसका स्वाद कैसा हो जाएगा? नमकीन। पशु बीमार होने पर उसका तापक्रम कितना हो? जब पशु बीमार होता है बच्चों, सब लोग जानते हैं, तो उसका टेम्परेचर पशु का 105 डिग्री फारेनहाइट से 107 डिग्री फारेनहाइट हो जाता है। 105 से 107 मतलब 107 डिग्री फारेनहाइट टेम्परेचर हो जाता है। पशुओं के रोग की रोकथाम के लिए पशुशाला की सफाई किस दवा से करना चाहिए? पशुओं की रोगों की रोकथाम के लिए पशुशाला की सफाई किस दवा से करना चाहिए? Which medicine should be use to clean the cattle shed for the prevention to disease of animals? तो ध्यान रखें, फिनाइल से करना चाहिए। किससे करना चाहिए? फिनाइल एक ऐसी दवा है जिसका उपयोग मोस्टली पशुशाला की सफाई करने के लिए प्रयोग किया जाता है। गलघोंटू रोग का उद्भवन काल कितने दिन का होता है? How long is the incubation period of H S disease? तो इंक्यूबेशन पीरियड पूछा है गलघोंटू रोग का, ये आप लोग कंफर्म देख लेना, मैं आपको शायद भूल रहा हूँ, एक से पाँच दिन होता है या एक से तीन दिन होता है, कंफर्म थोड़ा सा नहीं हो पा रहा, एक सौ पाँच दिन होता है आई थिंक, फिर भी एक बार देख लेना, इसलिए क्योंकि कंफर्म नहीं हो पा रहा, थोड़ा सा थोड़ा सा क्या मैं चूक रहा हूँ कहीं, क्या होता है सबके इंक्यूबेशन पीरियड अलग अलग होते हैं सभी रोगों में, तो थोड़ा सा ये इसको आप लोग चेक जरूर करें एक बार, ठीक है ना। चलिए जोड़ी बना लीजिए। गलघोंटू रोग किसके द्वारा होता है? मिलाइए गलघोंटू, गलघोंटू किसके द्वारा? जी हाँ, पास्चुरेला के द्वारा। पशु प्लेग मिलाइए, पशु प्लेग मोरबिली वायरस, ठीक है। विषज्वर यानी एंथ्रेक्स को मिलाइए, एंथ्रेक्स का बैसिलस एंथ्रेक्स, बहुत बढ़िया। लंगड़ी रोग को मिलाइए, ब्लैक क्वार्टर कहाँ जाके, बिल्कुल सही जा रहे हो आप, क्लास्ट्रीडियम। इसके बाद थनैला स्ट्रेप्टोकोकाई, ठीक है, ये आपकी जोड़ी मिल गई, ठीक है ना। जोड़ियाँ भी मिल गई आपकी। जोड़ियाँ बताइए, ये देखो क्या दे रखा है, एक तरफ तो रोग के नाम दे रखे हैं, दूसरी तरफ रोग का कारक दे रखा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो रोग कारक से आपने इसको मिला दिया। क्वेश्चन आंसर देख लीजिए। पशु आहार किसे कहते हैं? What is the animal feed अथवा वर्धक राशन के दो उद्देश्य लिखिए। आपको मालूम है कि पहला पशु जो आहार फर्स्ट और पशु आहार सेकंड, दोनों चैप्टर चार चार नंबर के आ रहे हैं, उसमें दो दो नंबर के दो दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो दो दो नंबर के दो यानी अथवा सहित आपके चार प्रश्न मिलेंगे, और इस एग्जाम में तो कहो आठ भी मिल जाए आपको, क्योंकि कहाँ से बनाओगे दो दो नंबर के, दो ही चैप्टर तो हैं, इनसे आप दो दो नंबर के प्रश्न बनाओगे, सभी प्रश्न इसी से मिल जाएंगे। मोटे चारे किसे कहते हैं? शरीर खनिज लवण के दो कार्य लिखिए। साइलेज किसे कहते हैं? उत्तम साइलेज के दो गुण लिखिए। हे का संगठन लिखिए, आदर्श राशन की दो विशेषताएं लिखिए। हे के दो लाभ लिखिए अथवा मैं मोटे चारे की उपयोगिता लिखिए। तो आप लोग देख रहे हैं ये चैप्टर आपको जो क्वेश्चन मिल रहा है पहले दूसरे तीसरे चैप्टर से ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि दो तीनों चैप्टर से दो दो नंबर के प्रश्न पूछे ही जा रहे हैं, इसलिए।
पशु शरीर में पानी के कार्य आपको पता है, पहले चैप्टर क्वेश्चन अथवा में पशु शरीर में प्रोटीन के कार्य। स्वेलिंग विधि क्या है, इसके लाभ लिखिए। खुरैरा एवं सिरिंज को समझाइए, आपको मालूम है खुरैरा सिरिंज तीसरे चैप्टर का क्वेश्चन है। खुरैरा को क्या बोलते हैं आपको मालूम होगा, कॉम्ब, ग्रूम कॉम्ब के नाम से जानते हैं इंग्लिश में, है ना। बसा में घुलनशील विटामिन के नाम बताइए। Teat siphon, bull mask, needle, spatula, catheter, इन यंत्रों को समझाइए। दवाइयाँ देख लीजिए, लाल दवा, पोटेशियम परमैंगनेट, फिटकरी, बोरिक एसिड, क्लोरोफॉर्म, अलसी का तेल, जिंक ऑक्साइड, अथवा अथवा के बाद है, इन सबको आपको पता होना चाहिए। निम्न औषधियों को उदाहरण सहित समझाइए। प्रतिजैविक एंटीबायोटिक, दस्तावर, वमनकारी, प्रतिकारक, कफोत्सारक, पीड़ाहारी। तो आप देख रहे हैं तीसरे चैप्टर से काफ़ी क्वेश्चन बताएं। आगे देख लीजिए सत्रहवा, हींग नीला होता है, इनको ट्रेचिंग बोलते हैं। अठारहवा, पशु की जांच के उद्देश्य या पशुओं की जांच का महत्व। ऋतुमयी गाय के लक्षण अथवा उत्तम गाय के लक्षण, उत्तम सांड के लक्षण या पशु की उम्र ज्ञात करने की विधियाँ। एक बात क्लियर करना चाहूँगा, इसमें छः चैप्टर तक जो ओटी लिए हैं, छः चैप्टर तक लगभग क्वेश्चन लिए हैं, और आज जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो छः सिक्स चैप्टर तक हैं। आपके त्रैमासिक परीक्षा के हिसाब से ये पूरा पेपर बना हुआ है। आपके बोर्ड के जो आपकी त्रैमासिक परीक्षा उसमें सेवन और एट चैप्टर भी आ सकता है। इस प्रकार से आप लोग मछली पालन यानी फिशरीज और सुअर पालन पिगरी को आप लोग अच्छी प्रकार से देख लें, क्योंकि उससे भी एक दो क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो फिर आपको नहीं तो कि सर ने बता दिया था फिर फंसे नहीं फलाना ढिंका, इस वजह से बता रहा हूँ आप तो पढ़ लेना उनको, मछली पालन को सुअर पालन। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।